अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा से घाटा की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे दानिश और उसके घर वालों के बुरे दिन तो अब शुरू हुए हैं, क्योंकि वो दोनों माँ बेटी इस दानिश और उसके पूरे खानदान को नहीं छोड़ने वाले। ये तो चार लोग थे जो रानी और उसकी वालदा पे भारी पड़ गए, मगर वो दोनों माँ बेटी ही काफी हैं। अब ये नवाब तो खुशी खुशी दानिश से कहती है, मैं सोच रही थी क्यों ना तेरी दूसरी शादी करवा दूं कि इस रानी से कोई फायदा होने वाला तो नहीं। अब दानिश ने बता दिया बस तुम्हें रिश्ता लेकर जाना है, उसे कहाँ रखना है ये सब कुछ मैंने सोच लिया। जिसके बाद तो ये नवाब खुश हो जाती है, क्योंकि इस माँ को पहले भी यही हसरत थी कि इस रानी पर मैं सोकन लेकर आऊंगी, फिर रानी इसका मजा भी तो चख ले। जबकि दूसरी जानिब हमजा की वालदा की आंखों से पट्टियां तो अब हटी हैं, जब ये सना अपनी असलियत दिखा रही है। उन्हें तो हैरत होती है खुद पर, खुद की सोच पर कि वो इन सब के धोखे में आ कैसे गई, क्योंकि ये सना तो सीढ़ी में बैठी पागलों की तरह ऐसी ही देख रही थी। हमजा की वालदा ने उसे रोका कि तुम यहाँ पर कर क्या रही हो, मुलाजिम तुम्हें देखकर क्या सोचेंगे। मगर इस सना को फर्क नहीं पड़ता, वो तो अजियत देना चाहती है हमजा की वालदा को। और अब उन्हें रानी और साजिदा का भी एहसास होता है, साजिदा ने इनके लिए क्या कुछ नहीं किया, मगर उन्होंने रानी को ही बदनाम करके रख दिया। मगर ऐसे में हमजा के वालिदैन को यही लगता है कि हमजा ने इस लड़की से शादी करके बहुत बड़ी भूल कर दी, मगर ये तो थी हमजा की सारी चाल। अब वो शादी ना करता तो इनकी असलियत कैसे खुलती। और वालदा तो वैसे भी सना की तारीफ करती नहीं फिरती थी। अब जब हमजा की वालदा गुस्से से अपने बेटे के पास गई कि सना को फारिग करो, छोड़ो इसे, उसे उसके घर वापस भेजो, जब भी मैं उसे देखती हूँ ना मेरे दिमाग में वो सब कुछ घूम जाता है जो उन्होंने हमारे साथ किया। अब ऐसे में उन्हें रानी का एहसास नहीं होता, उसकी वालदा का इतना नहीं, उन्हें तो अपना आप ही बहुत मजबूर, बेबस, लाचार ही लग रहा है। अभी तो इनके करतूत, इनके जुल्म सामने आएंगे कि रानी और उसकी वालदा के साथ ये कर क्या रहे हैं। खैर अपनी वालदा को इस तरह से परेशान देखकर हमजा वालदा को तसल्ली देता है, आप परेशान क्यों होती हैं, उनका बस अब बुरा वक्त शुरू हो चुका है। मैं उसे घर से तब तक नहीं निकालूंगा जब वो और उसकी नानी अपने जुर्म का इतराफ नहीं कर लेती, और तभी ये सना इस घर से बेइज्जत होकर निकलेगी। अब ऐसे में सना जो कि अपनी कोशिशें फिर भी नहीं छोड़ रही, हमजा की वालदा जो कपड़े लेकर आई थी वो पहनती है, तैयार होती है, वो भी इस हमजा के लिए। जिसके बाद तो ये हमजा उसी पर आग बगोला होता है और उसे बेइज्जत करके यहाँ से चला गया। और फिर एट the end इस सना के हिस्से में रोना धोना ही आता है। खैर अभी तो शुरुआत है, इनके साथ अभी बुरा तो हुआ नहीं। होप सो व्यूअर्स अब आने वाली एक साथ काफी इंटरेस्टिंग होने वाली हैं। तो ऐसे में दानिश के घर वालों के अंजाम का किस किस को बेसब्री के साथ इंतजार है, हमें अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। मजीद ड्रामा रिव्यूज के लिए आप देखते रहिए Urdu tv.